यह कि लड़की जब घर से विदा होके जाती है, अपना घर छोड़के, अपनों को छोड़के, नए लोगों के बीच वाकई मुश्किल काम होता है, हम उसका सम्मान करते हैं, पर ज़रा सूचिए, जो लड़के घर से दूर नौकरी करने जाते हैं, क्या उनको भी अपना घर, अपना दोस्त, अपना परिवार छोड़के नहीं जाना पड़ता, उनके उपर भी कुछ तो बीचती होगी, मैंने सुचा उस खयाल को क्यों ना कुछ शब्दों के माध्यम से आप तक पहुँचा हूँ, तो ये कुछ लाइने हैं, वो हम पढ़ते हैं आज, जो तकिये के बिना कभी सोने से भी कतराते थे, आकर देखिये, वो अब कहीं भी सो जाते हैं, खाने में सौ नकरे करने वाले, अब कुछ भी खा लेते हैं, अपने रूम में किसी को भी नहीं आने देने वाले, अब एक ही बिस्तर पर सब के साथ एड़िस्ट करके सो जाते हैं, भाई पाईशें रखने वाले अब कहते हैं कि नहीं कुछ नहीं चाहिए। पैसे कमाने के जरूरत में वो घर से अजनबी हो जाते हैं, लड़के भी घर छोड़ जाते हैं। बना बनाया खाने वाले अब वो खाना खुद बनाते हैं। मा, बहन, बीवी का बनाया आब वो कहां खापाते हैं। कभी ठके हारे होते हैं तो भी वैसे ही सो जाते हैं, क्योंकि बेटे भी घर छोड़ जाते हैं। महले की गलियां जाने पहचाने रास्ते, जहां दोड़ा करते थे अपनों के वास्ते, मा, बाप का प्यार, यार, दोस्त, सब पीछे छूड़ जाते हैं। तनहाई में करके याद लड़के भी आँसू बहाते हैं, क्योंकि बेटे भी घर छोड़ जाते हैं। नई नवेली दुलहन, जान से प्यारे भाई बहन, छोटे-छोटे बच्चे, चाचा, चाची, ताउ, ताई, सब कुछ छुड़ा देती है सहब, ये रोटी और ये कमाई, मत पूछो इनका दर्द, वो कैसे छुपाते हैं, क्योंकि बेटे भी घर छोड़ जाते हैं। आज की ये कविता उन सारे बेटों के लिए, जिनको बहुत कुछ झेलना भी पड़ता है, लेकिन चुँकि हमारे समाज में एक डायलॉग प्रचली थे, कि मर्द को दर्द नहीं होता, लेकिन ये फिल्मों में ठीक लगता है, मर्द को भी दर्द होता है, उसके भी आशु आते हैं, और बेटे भी घर छोड़ जाते हैं,